मंच पे बैठे हुए हमारे बड़े भाई तिलनगाना के मुख्य मंत्री श्री के चंद्रिशेकर राओ जी मंच पे बैठे हुए पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन सिंग मान साब उत्तर प्रदेश के बेहद लोग प्रियनेता और पूर्व मुख्य मंत्री श्री अखिलेश यादव जी CPI के जनरल सेक्रेटरी डी राजा साब मंच पे बैठे हुए अन्य सभी गन्मान्य लोग और यहाँ पे इतनी भारी संख्या में आए हुए मेरे सभी प्यारे बहनों भाईयों माताओं बुजुर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमस्कार सब को मेरा प्रणाम साब को मैं बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ आज मुझे तेलिंगाना बुलाने के लिए उन्होंने आज दो बहुत महत्वपून कारेकरमों में हमें शामिल होने का मौका दिया और उसके बाद आप लोगों से बाच्चीत करने का मौका दिया मुझे नहीं पता आप लोगों को पता है कि नहीं पता कि आपके मुख्यमंत्री ने आज एक बहुत शानदार कारेकरम शुरू किया है आपके सब लोगों की आँखों का चेक अप कराया जाएगा तेलेंगाना में चार करोड लोग रहते हैं सब लोगों की, बच्चों की, बुडों की, आदमी की, औरत की, इस धर्म की, उस धर्म की, अमीर की, गरीब की सब लोगों की आँखों का चेकप के सीार साथ मुफ्त में करने जा रहे हैं उस कारिक्रम का आज शुबारम भुवा जिसकी आँखों में डिफेक्त मिलेगा उसको मुफ्त में दवाई दी जाएगी जिसे चश्मे की जरूरत होगी उसे मुफ्त में चश्मा दिया जाएगा और अगर किसी की आँखों में आपरेशन करने की जरूरत होगी तो उसका मुफ्त में आपरेशन किया जाएगा शांदार प्रोग्राम है की नहीं है आज हम लोग यहां से सीख के जा रहे हैं मैंने और हम सभी लोगों ने यह सारा कारेकरम देखा इनके डॉक्टर से मिले, इनके आफिसर से मिले जितने ही शानदार तरीके से उसका आयोजन किया जा रहा है, प्लैनिंग की गई है, बहुत शानदार है मैं जाके इस पूरे कारेकरम को दिल्ली में भी लागू करूँगा और अभी अभी भगवन साहब मान साहब ने ऐलान किया कि इस पूरे कारेकरम को पंजाब में भी लागू किया जाएगा फिर केसियार साहब ने हमें यह बिल्डिंग दिखाई तेलंगाना में 33 जिले हैं 33 डिस्ट्रिक्ट्स उसमें से 17 डिस्ट्रिक्ट्स में उन्होंने बताया कि डिस्ट्रिक्ट इंटिग्रेटेड ओफिशल कॉम्प्लेक्स बन चुका है मतलब ये इस बिल्डिंग में जिले के लेवल के सारे ओफिसेज हैं कलेक्टर भी यही हैं सिचाई विभाग भी यही हैं तैसीलदार भी है सारे विभाग इसी बिल्डिंग के अंदर हैं ताकि अगर कोई नागरिक आए तो उसे जगे जगे धक्ये ना खाने पड़े सारे काम एक बार ही वो यहाँ पे आए और उसका काम हो जाए ये भी बहुत अच्छा कॉंसेप्ट है इसको भी हम लोग लागू करेंगे मैं समझता हूँ अगर हम अपने देश के अंदर आपस में एक दूसरे से सीखने का प्रयास करें लडने की बजाए हमें लडना नहीं है हमें सीखना एक दूसरे से अगर हम एक दूसरे से सीखने की कोशिश करें तो हमारा देश कहां से कहां पहुँच सकता है बहुत आगे बढ़ सकता है हमारा देश दिल्ली में हम लोगों ने महला क्लिनिक बनाए आपके मुख्यमंत्री केसी आर साथ हमारे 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 मुख्यमंत्री क साके उन्होंने उसको तेलंगाना में लागू किया वो क्या नाम है उसका बस्ती बस्ती दवाखाना बस्ती दवाखाना नाम से उन्होंने तेलंगाने में लागू किया मुझे बहुत अच्छा लगा तमिल्नाडू के मुख्यमंतरी स्टेलिन साब दिल्ली आए उन्होंने हमारे स्कूल देखे हैं हमने दिल्ली में स्कूल बहुत शांदार कर दिये सरकारी स्कूल जहां पे गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं रिक्षे वाले का बच्चा पढ़ता है अब दिल्ली के सरकारी स्कूल इतने अच्छे हो गए कि दिल्ली में लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल निकाल के सरकारी स्कूलों में भरती करा रहे हैं बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों से निकाल निकाल के सरकारी स्कूलों में भरती करा रहे हैं हमारे दिल्ली सरकार के स्कूलों के दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 99.7% नतीजे आए हैं पिछले साल 99.7% तो स्टेलिन साब हमारे स्कूल देखने के लिए आए वापस जाके उन्होंने अपने स्कूल ठीक किये और उन्होंने मुझे अपने स्कूल का उधगाटन करने के लिए बुलाया दोस्तों मैं कई बार ये सोचता हूं हमारे देश को आजाद हुए 75 साल हो गए 75 साल फिर भी हमारा देश गरीब क्यों रह गया फिर भी हमारा देश पिछड़ा क्यों रह गया हमारे बाद सिंगापूर आजाद हुआ जापान सेकंड वर्ल्ड वार में तहस नहस हो गया था जापान हमसे आगे बढ़ गया सिंगापूर हमसे आग साब ने बताया हमारे देश की राजनीती बहुत खराब है हमारे देश के नेता भाँ खराब है पहली बार इस देश के अंदर एक substantive किरन जागने लगी है इस देश के अंदर कुछ मुक्य मंत्री एक साथ आ रहे हैं कुछ नेता खिलेश यादव जी जैसे नेता एक साथ आ रहे हैं और अब हम सब मिलके इस देश के विकास की चर्चा कर रहे हैं हम सब मिलके अब राजनीती की चर्चा नहीं करते आज पूरा दिन सुबह से शाम तक हमने बैठके चर्चा की किस देश के अंदर शिक्षा अच्छी कैसे होने चाहिए देश के अंदर अस्प के मंतरी कठे हो के यह करने लगे हम एक दूसरे से सीखना चाहिए हम लोगों को मुझे याद है बच्पन में जब मैं दस्वी क्लास में पढ़ता था उस ताइम से हम सुन रहे हैं केरला में स्कूल बहुत अच्छे हैं केरला में अस्पिताल बहुत अच्छे हैं उस ताइम से सुन रहे हैं अगर केरला में स्कूल हास्पिटल अच्छे हैं तो अभी तक बाकी देश में क्यों नहीं हुए अभी तक हो जाने चीए थे बाकी देश में भी क्यों नहीं हुए अभी तक बाकी देश में हम सारे हम सारे पार्टियां हापस में लड़ते रहते हैं सारे नेता हापस में लड़ते रहते हैं आज मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है अभी अभी कई सारे वक्ताओं ने कहा तमिलाडू का गवर्नर तमिलाडू की सरकार को तंग कर रहा है टेलिन गाना का गवर्नर राओ साब को तंग कर रहा है दिल्ली का गवर्नर मेर को तंग कर रहा है पंजाब का गवर्नर मान साब को तंग कर रहा है यह गवर्नर तंग नहीं कर रहे हैं मोधी साब तंग कर रहे हैं गवर्नर तंग नहीं करें गवर्नर को बिचारे को क्या लेना देना गवर्नर को तो बड़ा सा बंगला मिल गया आलिशान गाड़ी मिल गई एर कंडिशन माहौल मिल गया नौकरी मिल गई पांसा लैश करने के लिए आता है गवर्नर गवर्नर को क्या लेना देना दिल्ली से फोन आता है राव साब को काम मत करने दो अडचन अड़ाओ आता है कि नहीं आता है दिल्ली से फोन आता है भगवंतमान को काम मत करने दो अडचन अड़ाओ मोदी साब का फोन आता है केजरी वाल को काम मत करने दो अड़ चनड़ा हो जिस देश का प्रधान मंत्री 24 गंटे बैट के ये सोचता है कि मेरे को अब इसको तंग करना है मेरे को अब उसको तंग करना है वो देश तरक्की कैसे करेगा दोस्त आप में से कौन-कौन बेरोजगार है ज़रा हाथ खड़े करें जो जो बेरोजगार है जो जो अनेम्प्लोइड है मुझे लगता है मेरी भाषा शायद समझ नहीं आ रहे हैं अनेम्प्लोइड तो बहुत लोग है आज देश क्या एक एक यूआ बेरोजगारी से तरस्त है हमारे प्रधान मंतरी को बेरोजगारी से कोई लेना देना नहीं है वो 24 गंटे बैटके ये सोचते हैं मैं किस मुख्य मंतरी को तंकर हूँ किसके उपर मैं CBI छोड़ू किसके उपर मैं इंकम्टेक्स की रेडर जलवाऊं किसके पीछे मैं E.D. छोड़ू आज पूरे देश के अंदर इतनी महंगाई हो गई है काम आदमी को अपना घर चलाना मुश्किल होता जा रहा है अपने बच्चे बालने मुश्किल होते जा रहे हैं लेकिन देश के प्रधान मंतरी को महंगाई की बेरोजगारी की कोई चिंता नहीं है वो यह सोचते हैं आज मैं किस केम में ले खरीदू इस पार्टी केम में ले खरीदू इस सरकार को गिराओं ऐसे तो देश तरक्की नहीं कर सकता दोस्तों 2014 में आप लोगों ने बड़ी पूरे देश के लोगों ने बड़ी उमीद के साथ इन लोगों को भारी बहुमत दिया था और एक एक बार नहीं दो दो बार आप लोगों ने इनको बहुमत दे के जिताया लेकिन अब देश बदलाव मांग रहा है लोगों को पता चल गया कि ये लोग देश बदलने के लिए नहीं आए ये केवल और केवल देश बरबाद करने के लिए आए है 2024 का चुनाव आपके लिए एक मौका है अब 10 साल हो गए और कितना इंतजार करेंगे 2024 के अंदर सारे देश को मिलके इनको उखाड भेंकना है और ऐसी सरकार लेके आनी है जो देश के बारे में सोचे बेरोज़गारी के बारे में सोचे महंगाई के बारे में सोचे आपके बच्चों की शिक्षा के बारे में सोचे आपके परिवार का इलाज कराने के बारे में सोचे देश की तरक्की करने के लिए सोचे ना कि लोगों से बदला लेने के लिए सोचे दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया